Hello everyone, welcome to the ZORAWAR CLASSES. Guys, ये आपकी रहेगी इंग्लिश की क्लास एंड बेसिकली ये जो इंग्लिश की क्लास है ये आपकी एडजेक्टिव की क्लास है भाई। एडजेक्टिव का मतलब क्या होता है कि भाई जो विशेषण होता है, हिंदी में अगर हम बात करें तो इसे हम विशेषण कहते हैं। बट यहाँ से बहुत अच्छे अच्छे और बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन आते हैं। सो एडजेक्टिव की इस क्लास को बहुत अच्छे से ध्यान से सुनने की कोशिश करना, बिकॉज यहाँ से हो सकता है कि कुछ क्वेश्चन एज इट इज आपके एग्जाम में आ जाए। तो भाई समझ लेते हैं, शुरू करते हैं। एडजेक्टिव क्या होता है, जैसे जैसे चीजें आती रहेंगी मैं आपको डिलीवर करता रहूंगा कि कौन सी चीज का क्या यूज होता है और किस तरह से उसको हम यूज करते हैं और कहां कहां यूज करते हैं। ठीक है भाई। सो क्वेश्चन है dash water that was in the jug evaporated. तो भाई देखो यहां पे ध्यान से पूछा गया है कि क्या भरा जाएगा, कौन सा एडजेक्टिव भरा जाएगा, little, the little, small, a small. अब आप लोग जल्दी से जल्दी आंसर कर लो, देन पहले हम आंसर देखेंगे, देन मैं आपको यूज बताऊंगा यहां पर के दो चीजों का। सबसे पहले तो हम इसके अंदर लिटिल का यूज समझेंगे कि लिटिल का यूज क्या होता है, एंड लिटिल एंड फ्यू का यूज दो जगह पे होता है और वो दोनों जगहें अलग-अलग होती हैं। तो भाई देखो यहां पर बेसिकली हम समझने वाले हैं यूज ऑफ लिटिल, याद रखिएगा जो लिटिल होता है एंड यूज ऑफ फ्यू, इनके बारे में हम समझने वाले हैं। तो आपको रेडी रहना है इन सब चीजों से रिलेटेड समझने के लिए। अब देखिए भाई यहां पर जो ऑप्शन सही होगा वो आपका हो जाएगा the little water. The little water क्यों ये सही हो जाएगा? द लिटिल वाटर इसलिए सही हो जाएगा क्योंकि जब आप समझ लोगे ना कि लिटिल और फ्यू का यूज कहां होता है तो आप समझ जाओगे। सबसे पहला केस भाई, लिटिल और मच ये दोनों एक तरह से लगभग लगभग होते हैं। आप कहोगे सर कैसे होते हैं? भाई देखो ये दोनों अनकाउंटेबल नाउन में यूज किए जाते हैं। किसमें यूज किए जाते हैं? अनकाउंटेबल नाउन में यूज किए जाते हैं। बहुत बेसिक सी जानकारी है। एंड फ्यू और मेनी ये दोनों लगभग एक तरह से होते हैं। तो ये दोनों कहां यूज होते हैं? ये यूज होते हैं काउंटेबल नाउन। तो पहला रीजन तो यहां पर लिटिल यूज होने का, देखो सिर्फ लिटिल यूज होने की बात कर रहा हूं मैं, वो ये है क्योंकि वाटर अनकाउंटेबल नाउन है, सो लिटिल ही यूज होगा। क्लियर हो गया। अब सवाल आता है सर द लिटिल क्यों यूज होगा? तो इस केस को समझने के लिए आप ध्यान से इसके नोट्स लिख सकते हो, अच्छे से नोट्स बना सकते हो। लिटिल तीन तरीके से यूज होता है, तीन तरीके से यूज होता है। वो कौन-कौन से नाम होते हैं जिनका यूज किया जाता है लिटिल के साथ? तो भाई देखिएगा, पहला होता है खुद अपने आप में लिटिल, कि ये जो लिटिल है ये कहां पर हम यूज कर सकते हैं। तो पहले समझ लो, ये जो लिटिल है ये हार्डली एनी का सेंस देता है। क्या देता है? हार्डली एनी का सेंस देता है। मतलब अगर कहीं एक चीज हो तो वहां पर हम यूज कर सकते हैं, मतलब हार्डली एनी का सेंस देता है। जैसे मैं आपको बताऊं कि ये जो लिटिल है वो हम यूज कर सकते हैं, जैसे लिटिल जो होता है वो यूज होता है जब कोई भी क्वांटिटी आपको प्रेजेंट की जाए, कोई भी क्वांटिटी प्रेजेंट की जाए, देन वहां पर हम यूज कर सकते हैं। ठीक है भाई, मतलब कभी आपने एक ले लिया तो उस केस में हम लिटिल का यूज कर सकते हैं। सेकंड केस है अ लिटिल। अगर लिटिल के सामने ए लग जाए तो क्या होगा भाई? अगर लिटिल के सामने ए लग जाए, ध्यान से समझिएगा, तो इस केस में हम क्या यूज करते हैं, ये तब यूज करते हैं जब सम कुछ हो लेकिन ज्यादा ना हो। मेरी बात समझिएगा कि सम हो but not much, but not much, not much. ठीक है, तो यहां पर हमने लिटिल क्यों नहीं यूज किया? क्योंकि हमें हार्डली नहीं लेना था कि हार्डली एक पानी है जो इवेपोरेट हो रहा है, ऐसा तो है नहीं कि हार्डली की बात आ रही है या यहाँ पे, अ, फिक्स पैटर्न पे भी बात चल रही है, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर ऐसा नहीं था कि ह-, केवल वही पानी इवेपोरेट होता है। भाई जो भी पानी जग में रखा रहेगा उस पर अगर सनलाइट पड़ेगी या उसको हीट किया जाएगा तो वो इवेपोरेट होगा। मतलब ऐसा नहीं था कि कुछ एक स्पेशल केस में पानी था तब हम वहां पे लिटिल यूज करते। सो दैट्स वाई हमने लिटिल यूज नहीं किया है। क्लियर हो गया। अब लास्ट आता है द लिटिल हम कहां यूज करते हैं, ध्यान से समझिएगा। द लिटिल हम कहां यूज करते हैं माय डियर फ्रेंड्स? तो जो द लिटिल होता है ये यूज होता है not much, not much but, not much but all that is available, all that is available. ठीक है भाई, मतलब ये, ये कहां यूज होता है? ये वहां यूज होता है जहां पर ज्यादा नहीं लेकिन उतनी हर चीज जरूरी है, उतनी हर चीज अवेलेबल है जो जरूरत है। मतलब समझ रहे हो, जैसे मान लो कि आप कह सकते हो कि यूट्यूब पर ज्यादा चीजें तो नहीं है, ज्यादा चीजें तो नहीं है, बट हर वो चीज अवेलेबल है जो आपको जरूरत है। तो मेरे कहने का मतलब क्या हुआ, यहां पर जो सेंटेंस लिखा गया था इसके पहले हमने द लिटिल क्यों यूज किया, द लिटिल वाटर, इसका मतलब क्या हुआ, उतना पानी इवेपोरेट हो रहा है जग से जितना उसमें अवेलेबल है। इसका मतलब क्या हुआ, उतना पानी इवेपोरेट हो रहा है जितना उसमें अवेलेबल है। मतलब ये चीज समझिए कि ये कंप्लीट के केस में यूज होता है। आप अगर सिंपल वर्ड में समझना चाहते हो तो ये कंप्लीट के केस में यूज होता है। ये यूज होता है सम के केस में, थोड़ा बहुत होगा तो, और ये यूज होता है कि अगर फिक्स हो, कि मतलब यही होगा, एक फिक्स हो, हार्डली वेनी हो, तो उस केस में यूज होता है। तो सिंपल सी बात है, जो जितना छोटा होगा, जो जितना छोटा होगा वो उतना कम चीजों के लिए यूज हो सकता है। मतलब देखो ये लिटिल में कुछ नहीं जुड़ा है तो ये फिक्स चीजों के लिए यूज होगा। इसमें ए जोड़ दिया गया तो ये कुछ और चीजें जोड़ सकता है। इसमें तीन लेटर और जोड़ दिया गया तो ये कंप्लीट जोड़ सकता है। बस सिंपल सा पैटर्न है जिसको आपको याद रखना है।
ठीक है, उसके बाद अगर हम बात कर ले यहां पर फ्यू की, एक केस है जिसको हम बात कर लेते हैं फ्यू की। भाई फ्यू बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बार-बार पूछा जाता है, ये भी हम लोग बात कर लेते हैं। ठीक है भाई, फ्यू का केस क्या होता है कि फ्यू इसी केस में यूज होता है, बट फ्यू क्या होता है वो काउंटेबल के साथ यूज होता है। फ्यू जो होता है ये काउंटेबल के साथ यूज होता है और ये भी बिल्कुल सेम पैटर्न पे चलता है, हार्डली एनी के साथ। अगर हार्डली एनी कोई एक फिक्स चीज है तो उसके लिए हम फ्यू यूज करेंगे, बट अ फ्यू जो होता है वो सम के लिए, सम के केस में यूज होता है, मतलब बहुत सारी चीजें थी लेकिन हम उसमें से कुछ ही की बात कर रहे हैं, तो इस वजह से यहां पर हम क्या यूज करेंगे, फ्यू यूज करेंगे, some but not many, some but not many. Clear हो गया? तो इस केस में हम यूज करेंगे अ फ्यू का, और चूंकि तीन लेटर लग जाते हैं इसके साथ, तीन लेटर लग जाते हैं, तो ये कंप्लीटली पूरे की बात करता है, not many मतलब सारे के सारे की बात तो नहीं करता है, बट हर वो चीज की बात करता है, बट हर वो चीज की बात करता है जो वहां पे अवेलेबल हो, बट ऑल अवेलेबल थिंग्स की ये बात करता है। तो याद रखिएगा ये दोनों सेम पैटर्न पर चलते हैं, दोनों का मीनिंग सेम होता है, बट फ्यू जो होता है वो मेनी के केस में यूज होता है, फ्यू जो होता है वो मेनी के केस में, या आप कह सकते हो कि काउंटेबल के केस में यूज होता है, काउंटेबल के केस में यूज होता है, बट जो लिटिल होता है my dear friend ये यूज होता है नॉन अनकाउंटेबल के केस में। किस किस केस में यूज होता है? अनकाउंटेबल केस में यूज होता है। ठीक है भाई, समझ में आया? तो मजा आया कि नहीं क्वेश्चन में? और आप आज एंड होने के बाद, सेशन के एंड होने के बाद बता के जाना मेरे को कि पंद्रह में से कितने क्वेश्चन आपके आ रहे हैं। ठीक है भाई, कितने आपके बने हैं पंद्रह में से, फटाफट से बता के जाना। चलो next question, he has not sung songs. तो अब बताओ भाई क्या यूज करोगे? अभी मैंने बताया सॉन्ग कैसा है, सॉन्ग कैसा है। देखो पहले समझो एडजेक्टिव क्या होता है। एडजेक्टिव जो होते हैं ये नाउन और प्रोनाउन के, नाउन और प्रोनाउन की, नाउन और प्रोनाउन की, प्रोनाउन की क्वालिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, क्वालिटी को रिप्रेजेंट करते हैं। तो भाई ये जिसके पहले लगेंगे उसी की क्वालिटी को रिप्रेजेंट करेंगे। लाइक सॉन्ग्स लिखा है तो सॉन्ग्स जो है वो काउंटेबल होता है भाई, काउंटेबल होता है। गाने क्या होते हैं? काउंटेबल होती हैं। गाने क्या होते हैं? काउंटेबल होते हैं। तो बताओ मच लग सकता है? नहीं। मच क्यों लगता है? मच तब लगता है जब वहां पर अनकाउंटेबल की बात की जाए, अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया। ठीक है, मोस्ट जो है ये सुपरलेटिव डिग्री है my dear friend, ये क्या है? सुपरलेटिव डिग्री है। तो यहां पर सुपरलेटिव के जैसी कोई बात हो नहीं रही है सेंटेंस के अंदर, तो ये आंसर कैंसिल। मोर जो है वो कंपैरेटिव डिग्री है, कंपैरेटिव डिग्री है। एंड मेनी जो है ये यूज होगा, हमारा आंसर होगा मेनी, क्योंकि हम यहां पर लिख सकते हैं ये काउंटेबल है और मेनी इसलिए यूज होगा क्योंकि ये पॉजिटिव डिग्री के अंदर सेंटेंस लिखा हुआ है, सो यहां पर मेनी यूज होगा।
क्लियर? तो आंसर हो जाएगा आपका many will be the right answer. Next question पर मूव करते हैं। सृष्टि हैज सर्च्ड, अब बताओ भाई, होल द ऑफिस, ऐसा तो कुछ है नहीं, ऐसा हम नहीं रख सकते कि द जो है वो ऑफिस के पहले लगे ना। द अगर एडजेक्टिव के केस में आप पढ़ रहे हो तो ये सुपरलेटिव डिग्री के पहले लगता है, ठीक है। अ होल ये भी नहीं लग सकता, सम होल ये भी नहीं लग सकता। आपका आंसर होगा Srishti has searched the whole office, the whole office, ठीक है भाई। फटाफट से बताएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, <clears throat> बहुत इंपॉर्टेंट, ये भी आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहां से मैंने बताया ना कि ये सेशन आपका ऐसा होने वाला है कि हो सकता है एज इट इज क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिए जाएं। सो इसको बहुत अच्छे से ध्यान से लास्ट तक देखते रहना और एक बार शेयर कर देना सेशन को, जिससे सब लोग जुड़ सकें और ज्यादा से ज्यादा लोग आ सकें यहाँ पे। तो भाई लिखा गया Premchandra was dash best. Best मतलब क्या? सुपरलेटिव। सुपरलेटिव के पहले हम क्या यहां फिल करेंगे? द फिल करेंगे। एंड मोस्ट फेमस, देखो भाई यहां पर द मोस्ट फेमस हम यूज करेंगे क्योंकि इसके पहले हमने क्या किया, इसके पहले हमने सुपरलेटिव यूज किया और हम उसी एक पर्टिकुलर नाउन के बारे में बता रहे हैं। तो अगर यहां पे सुपरलेटिव यूज हो रहा है तो यहां पर कंपेरेटिव थोड़े नहीं यूज हो सकता है भाई, क्योंकि ये सिंगल है। कंपैरिजन या मोर या मोस्ट, ये जो है मोस्ट जो है वो एक ही व्यक्ति के लिए यूज होता है, बट मोर जो है ये तब लगता है माय डियर फ्रेंड जब दो लोग हों, इसलिए यहां पे ये कैंसिल हो जाएगा। और ए का तो कोई केस ही नहीं बनता, ए के साथ हम बेस्ट को नहीं लगा सकते तो ये भी कैंसिल हो जाएगा। द लगा सकते हैं बट ए के साथ हम मोस्ट को भी नहीं लगा सकते बिकॉज मोस्ट सुपरलेटिव है तो इसके पहले द ही होना चाहिए, द ही होना चाहिए, तो ये भी हम नहीं लगा सकते। तो बचता क्या है? Option number D will be the right answer. Clear हो गया? समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? एक बार बता देंगे सब लोग कमेंट करके फटाफट से, ठीक है। क्योंकि देखो ये भले आपको लग रहा है कि ये रिकॉर्डेड क्लास है बट मैं आपके साथ जुड़ा हूं, मैं कमेंट कर रहा हूं, तो आप लोग फटाफट से बता दोगे कि आपको क्लियर हो रहा है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। Next question, William Shakespeare is famous as, देखो एज लगा करके यहां पर बता दिया गया है कि ये पॉजिटिव डिग्री में बात हो रही है। किसमें बात हो रही है? पॉजिटिव डिग्री में। और एक चीज समझना कि यहां पर सिंगल पर्सन की बात हो रही है, तो जब भी सिंगल पर्सन की बात होगी तो दो बार आर्टिकल यूज नहीं होता है, एक ही आर्टिकल में यूज हो जाएगा। मतलब यहां पे देखो जैसे लिखा गया a poet and a dramatist, ये तब यूज होता है जब दो लोगों की बात हो, अलग अलग दो लोग हों। जैसे लिखा जाए William Shakespeare and Kalidas is a famous as a poet and a dramatist, मतलब दोनों लोगों की अलग अलग बात की जा रही है। दो लोग जब अलग अलग बात किए जाएं तो वहां पर हम इन दोनों के केस में अलग अलग लिखते हैं, अदरवाइज ए लिखेंगे और दोनों का डिस्क्रिप्शन यहां पे डाल दिए। दोनों एडजेक्टिव को हम केवल एक आर्टिकल के साथ यूज कर सकते हैं, ठीक है।
क्लियर हो गया, समझ में आ गया। यहां पर भी देखो दो अलग-अलग आर्टिकल लगे हैं, यहां पर भी अलग-अलग बार हम यूज भी नहीं कर सकते हैं। ये नहीं कि जैसे यहां पर ए और ए यूज किए हैं वैसे द और द यूज कर सकते हैं, नहीं, द नहीं यूज कर सकते, क्योंकि मैंने बताया ये एज लगा करके पॉजिटिव डिग्री बना दिया गया है, तो यहां पर द यूज नहीं हो रहा है। तो सिंपल सा आपका आंसर हो जाएगा अ पोएट एंड ड्रामेटिस्ट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। She returned dash than I had thought. तो भाई देखो देन लगा है, इसका मतलब ये कंपैरेटिव डिग्री में है। कंपैरिजन के लिए क्या यूज करते हैं, मोर यूज करते हैं। ठीक है, मोर यूज करते हैं, बिल्कुल सही बात है। तो सर मोर के साथ दो ऑप्शन हमें मिल गया। क्विकर नहीं यूज होता, क्यों? क्विकर जो होता है वो कंपैरेटिव डिग्री होती नहीं है। एडजेक्टिव जो क्विक का होता है वो क्विकली होता है, क्विक का जो एडजेक्टिव होता है वो क्विकली होता है। समझ में आई बात? ठीक है, तो क्विकर तो होता ही नहीं है, तो ये भी कैंसिल। क्विकली होगा बट यहां पर कंपैरिजन के साथ आना चाहिए, इसके पहले मोर आना चाहिए, तो मोर है नहीं। क्यों कंपैरिजन के साथ आना चाहिए? क्योंकि यहां पे देन लगा हुआ है। तो इसमें दो चीजें हैं, एक तो क्विक का आपको एडजेक्टिव भी लिखना है और उसके साथ लिखना है कि कंपैरिजन को भी शो करे। तो भाई ऐसा एक ही ऑप्शन आपके सामने बचता है, वो बचता है more quickly. So your right answer will be more quickly. Next question है, बताओ मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? क्वेश्चन आपके लेवल के हैं कि नहीं है, बताओ भाई एक बार बता दो कमेंट करके। क्वेश्चन का जो लेवल है वो अब बढ़िया बढ़िया आ रहा है कि नहीं आ रहा है, बताओ। सबसे पहले बता दो सब लोग। लिखा गया है he is dash foolish person. तो भाई he is dash the foolish तो लग नहीं सकता, तो कैंसिल हो गया। और रैदर, रैदर के पहले अ, ये भी कैंसिल हो गया। अच्छा देखो यहां पे रैदर ही हम यूज करेंगे और ये दोनों ऑप्शन में रैदर लिख दिया गया है, तो भाई आपका दोनों दोनों सही हो जाएगा। भले ही यहां पर हमने कोई चीज डाला नहीं है तो आप समझ लो कि ये दोनों सही होगा, हालांकि दो ऑप्शन सही नहीं होगा, तो इस वजह से ये डी वाले को हम एक ऑप्शन डाल देते हैं नन ऑफ दीज, तो हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन, दिस पेन। अब देखो यहां पर रुपीज लिखा है, एक चीज सुन लो ध्यान से, जैसा कि आपको ऑप्शन में दिख रहा है, यहां ऑप्शन में हर जगह ओनली एंड ट्वेंटी जरूर मिलेगा आपको, क्योंकि ओनली एंड ट्वेंटी क्यों मिल रहा है, तो अब आपको यही पैटर्न समझना है कि ओनली लगता कहां है। देखो भाई ये ओनली या तो पहले लगा दोगे या तो एकदम लास्ट में लगाओगे, तो लास्ट में तो लगा नहीं है, ध्यान से सुनिए, लास्ट में लगा नहीं है, तो अब कहां लगाएंगे, ट्वेंटी के पहले लगाएंगे। जैसे अब भाई ये तो वर्ब है ना, ये तो वर्ब है, तो वर्ब के पहले तो हम ओनली लगाएंगे नहीं, क्योंकि ओनली क्या करता है, ओनली एक एडजेक्टिव है और ये नाउन के पहले लगेगा। ये किसके पहले लगेगा, नाउन के पहले। अगर ये वर्ब के पहले आप यूज कर लोगे माय डियर फ्रेंड्स तो ये एडवर्ब हो जाएगा। सो भाई पहले तो हम वर्ब लिखेंगे, दिस पेन कॉस्ट्स, कॉस्ट्स यहीं सिर्फ दिया है, यहाँ भी दिया है, बट यहाँ पर इसमें ओनली नहीं लिखा है, सो ये रॉन्ग है, ठीक है, ये रॉन्ग है। 20 तो लग नहीं सकता तुरंत, और ओनली भी तुरंत नहीं लग सकता क्योंकि ओनली इसकी विशेषता बता रहा है, 20 की विशेषता बता रहा है, इसलिए 20 के पहले लगेगा। So right answer will be option number C. बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। इट इज डैश प्राइड, बताओ भाई क्या होगा। देखो नथिंग एल्स बट, बड़ा सिंपल सा पैटर्न है, सबको याद होता है, नथिंग एल्स बट, ये बहुत सिंपल सा पैटर्न है। So answer will be option number A, nothing else but, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दिस टी इज, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में पूछा हुआ है, तो इसका आंसर गलत नहीं करना है, सब लोग सही बताओगे। बताओ भाई जल्दी से बताओ सब लोग, इसका आंसर एकदम गलत नहीं करना है, सब लोगों को सही बताना है क्या आंसर होगा। तो this tea is too hot use करते हैं, याद रखिएगा जब कोई चीज ड्रिंक हो रही है या टी के साथ हम टू हॉट यूज करते हैं, याद रख सकते हैं आप, ठीक है भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो बिल्कुल option number A will be the right answer. The girl whom you met is the, the लग गया मतलब सुपरलेटिव, सॉरी कम, आ, बिल्कुल सुपरलेटिव। तो यहाँ पे ऑप्शन में देख सकते हैं ओल्डर और ओल्डेस्ट दिया, मतलब, अ, बड़े की बात कर रहा है, तो भाई बड़े के लिए एल्डर लगाते हैं या उसका हम सुपरलेटिव बनाएँगे तो एल्डेस्ट लगाएँगे, सिंपल सा आंसर यहाँ पर। चलो भाई ये तो आसान था। Next question, the historical place is, ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ये आपके लिए होमवर्क है, देखना है कौन इसका आंसर सही बताएगा। ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है और अगर आपको आ रहा है तो आप अपना स्कोर 15 में से जोड़ सकते हैं कि कितना आपको मिला, इसको जोड़ सकते हैं, और अदरवाइज आपको नहीं आ रहा है तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं, तो आप 14 आउट ऑफ बताएँगे कि कितना आपका स्कोर आया। ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है, आ, ठीक है। तो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, दीज फ्लावर्स स्मेल, बताओ भाई क्या होगा इसका आंसर। तो ये देखो ये आ गया गलती से, स्मेल स्वीट होगा, स्वीट होगा क्योंकि इसका हम कंपैरेटिव या कह सकते हो कि हम इसका, अ, एडजेक्टिव जब बनाएँगे तो स्वीटली नहीं होता है, ठीक है भाई, क्योंकि स्वीट जो है वो एक तरह से आप ये कह सकते हो कि कोई वर्ब नहीं है या उसको हम स्वीटली नहीं कर सकते, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, मोर स्वीट होगा और मोस्ट स्वीट होगा, स्वीट का more sweet and most sweet होगा, स्वीटली नहीं होता। लिखा गया है aspirant can not pass the entrance exam. भाई अगर हम मेहनत से नहीं पढ़ोगे तो ये आप लोगों के साथ भी हो सकता है, सो आपको मेहनत करने की जरूरत है। एंड याद रखिए कि यहाँ पर पूछा गया है कि aspirant can not pass the entrance exam, तो क्या होगा भाई बताओ जल्दी से। तो हर एस्पिरेंट के बारे में बात कर रहा है तो क्या यूज करेंगे हम बताओ भाई, अलग अलग एक एस्पिरेंट के बारे में, एक एक एस्पिरेंट के बारे में बात कर रहा है, तो बिल्कुल एवरी एस्पिरेंट Can not pass the entrance exam, तो ये काउंटेबल के यूज होता है, तो यहाँ पर हम हो जाएगा, यहाँ पर आंसर हम करेंगे option number B. And the last question, इसके बाद सब लोगों को आंसर अपना बताना है कमेंट बॉक्स में फटाफट से कमेंट करके, और आपको सेशन कैसा लगा इसका भी आपको बताना है आंसर कि कितना आपका आंसर आया। बिल्कुल, Premchandra is a second Shakespeare, ठीक है भाई, Premchandra is a second Shakespeare. अब सेकंड के पहले ए क्यों लगा, उसका भी रीजन है, द नहीं लगा सकते because of that. Why? Because of that, क्योंकि सुपरलेटिव में हम द लगाते हैं तो ये कैंसिल, एन हम लगा नहीं सकते बिकॉज सेकंड का प्रोनाउंसिएशन से से हो रहा है, ये तो ये एक व्यंजन है तो इसमें लगा नहीं सकते। प्रेमचंद्र इज अ, हम यही हमारा सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा। So Premchandra is a second Shakespeare. तो पहली चीज तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताओगे 15 में से आपके कितने आए, फटाफट से कमेंट करो। एंड दूसरी चीज आप बताओगे कि 14 में से कितने आए, अगर आपको वो होमवर्क क्वेश्चन नहीं आ रहा था तो आप 14 में से बताओ और 15 में से बताओ। एंड सेकंड थिंग, आपको एडजेक्टिव तैयार करना है तो आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है और आपको केवल थ्री ट्रिपल नाइन में अवेलेबल हो जाएगा। बट आप ज्वाइन करने के पहले DEMO CLASSES जरूर विजिट कीजिए, अच्छे से देखिए DEMO CLASSES, देन आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। याद रखिए कोर्स को जल्दी से जल्दी फिनिश करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि जैसे ही आपकी वैकेंसी आएगी ना तो आपके पास टाइम नहीं रहेगा, बहुत सारे सब्जेक्ट्स होंगे और कुछ लोगों को जिनको आप अपनी वीकनेस नजर आई है वो इन वीकनेस पर काम करना शुरू करें भाई, इन वीकनेस से लड़ने की कोशिश करें और वो जल्दी से जल्दी स्ट्रांग होएं, ठीक है भाई। चलो तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी का मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट सेशन में और नेक्स्ट वीक में। तो थैंक, थैंक यू सो मच।